Let's do question number 15th of exercise 2B that is factors and multiples question number 15th is which of the following are the prime numbers हमें ये बताना है इन सब में से कौन से prime numbers है First part is 103 लिख लेते हैं First part is 103 अब अगर हम 103 के factors निकालना चाहें तो क्या हम इसको 3 से क्योंकि 2 की divisibility के लिए 2 last में होना है चाहिए 3 की divisibility चेक करें आपने मेरे last questions में देखा हो तो ये 4 हो गया 4 3 से divide नहीं हो सकता तो ये 3 से भी divisible नहीं है तो इसका मतलब ये किसी से भी divisible नहीं है 5 से भी नहीं है 7 once a 7 देखें तो भी divisible नहीं है तो इसके factors क्या क्या हुए 1 और 103 तो जब अपना ही एक number और एक 1 factor होता है तो वो क्या हो जाता है number prime हो जाता है let's do next part next part है हमारा 137 second part is 137 अब 2 इसकी unit digit नहीं है तो 2 से divisible नहीं है 3 से देखिए 11 हो गया total इसका 7 plus 3 is 10 plus 1 is 11 11 3 से divide नहीं हो सकता तो ये 11 3 से भी divisible नहीं है 5 से भी divisible नहीं है क्योंकि इसकी unit divisible 5 नहीं है या 0 नहीं है 7 से अगर देखें तो 7 1 is a 7 और हमारा कितना बचा 67 67 के table में नहीं आता है तो that means ये हमारा number 7 से भी divisible नहीं है तो इसके factors क्या हुए 1 और 137 तो yes it is a prime number prime number let's do third part now third part is 161 161 तो ये देखते हैं ये divisible किस से होगा अगर हम इसको 3 से देखें तो ये आ रहा है 8 that means ये 3 से divisible नहीं है right 7 से देखें तो 7 से ये divisible हो सकता है देखें अगर मैं इसके factors निकालू 161 को divide किया हमने 7 से 7 1 is a 7 7 2 is a 14 तो 21 7 3 is a 21 आप चाहें तो 7 की divisibility से भी check कर सकते हैं देखें ये 7 से divide हो रहा है तो इसके factors क्या हुए 1 हुआ 7 हुआ 23 हुआ और 161 हुआ लेकिन prime factor के लिए वो खुद और एक 1 होना चाहिए factor तो hence no it is not a prime number let's do next part fourth part is 179 179 9 है last में 3 से divisible होगा तो 9 से भी हो सकता है तो 3 से अगर देखें तो 10 plus 7 17 हो गया 17 का मतलब है ये 3 से divide नहीं होगा राइट अगर आप 7 से भी देखें तो 7 2 is a 14 होता है और 39 बचा 39 7 के table में नहीं आता तो इसका मतलब इसका factor है 1 and 179 तो हम कह सकते येस it is a prime number prime number let's do fifth part fifth part is 217 fifth part है हमारा 217 तो 217 के अगर factors देखें जाएं तो ये 7 से divisible लग रहा है मैं को देखें 217 को अगर मैं 7 से divide करूँ क्योंकि 7 3s are 21 होता है और मैंने 7 उतारा ये 0 हो गया 7 1s are 7 31 से जा रहा है तो इसके factors क्या हो गया 1 हो गया 7 हो गया 31 हो गया और 217 हो गया तो 4 factors का मतलब ये prime नहीं है no it is not a prime number ये prime number नहीं है let's do 6th part 6th part is 277 6th part is 277 देखिए ये 3 से divisible है कि नहीं है 7 plus 7 is 14 15 16 3 से divisible नहीं है 7 से देखें तो 7 से भी divisible नहीं है 9 से भी नहीं होगा अगर 3 से नहीं है तो इसके factors क्या हो है 1 and 277 तो yes it is a prime number let's do 7th part 7th part is 331 331 देखें 331 अगर आप देखें इसको add करेंगे तो ये 7 हो गया 7 3 से divide नहीं होता अगर हम 7 से divide करके देखें जब ये 7 से divide करके देखें तो 7 4s are 28 29 30 31 51 7 के table पे 51 नहीं आता तो इसके factors हुए 1 and 331 तो yes it is a prime number let's do last part last part is 397 397 देखते हैं कि prime number है कि नहीं है अगर आप इसको add करेंगे तो ये हो गया 12 12 plus 7 is 19 19 3 से divide नहीं होता है अगर आप इसको 7 से divide करेंगे 7 से divide करेंगे 75 35 47 47 7 के table में नहीं आता तो इसका मतलब 1 or 397 इसके factors है तो yes it is a prime number answer आपर झाल झाल